पाकिस्तान ने एक बार फिर जम्मू कश्मीर के पुंछ और नौशेरा में नियंत्रण रेखा पर संघर्ष विराम का उल्लंघन किया है। शनिवार रात हुई भारी गोलाबारी में सेना के जवान हरि भाकर शहीद हो गए। हरि भाकर नागौर ज़िले के मकराना तहसील के जूसरी गाँव के रहने वाले थे। शहीद जाबाज हरि भाकर का अंतिम संस्कार पैतृक गाँव जूसरी में सोमवार को सैन्य सम्मान के साथ किया जाएगा। लेकिन जब से भाकर के परिजनों और गाँव वालों को उनके शहीद होने की सूचना मिली है, पूरा गाँव गम, गमगीन है। परिजनों ने बताया कि हरि 2016 में ही सेना में भर्ती हुए थे और शहीद के पिता पद्माराम भाकर अध्यापक हैं। उनके जुड़वा भाई भी छह महीने पहले ही सेना में भर्ती हुए हैं, जो कि वर्तमान में जबलपुर में प्रशिक्षण ले रहे हैं। हरि 15 फरवरी को ही अपनी बहन का विवाह कर ड्यूटी पर लौटे थे और अपने बेटे की शहादत पर पिता पद्माराम ने कहा कि मेरे और बेटे होते तो उन्हें भी फौज में ही भेजता। बेटे ने दुश्मनों से लोहा लेते हुए शहादत दी है, जो कि एक गर्व की बात है। और इतना कहते ही शहीद के पिता फफक पड़े और बेटे के जाने पर अश्रुधारा बह निकली।
यदि गवर्नमेंट चाहे तो मुझे भी आर्मी में ले जा सकती है और मैं भी देश के लिए शहीद हो सकता हूँ। बड़ी खुशी की बात है। मेरे दो बच्चे हैं और दोनों ही आर्मी में हैं। और मैं चाहता हूँ कि यदि और भी बच्चे होते हैं तो उनको भी मैं आर्मी में भेजता, देश की सेवा के लिए।